जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर, संधि से संबंधित यहाँ पर आपके बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर हैं। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। एक क्वेश्चन जो है आपकी किसी न किसी एग्जाम में जरूर पूछे गए हैं, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। संधि से संबंधित यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, अत्याचार शब्द में कौन सी संधि है? तो अत्याचार शब्द में बताना है, तो अत्याचार में कौन सी संधि है? तो आपका सही आंसर है यण संधि। यण संधि आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि सज्जन का संधि विच्छेद क्या होगा। तो यहाँ पर संधि विच्छेद बताना है सज्जन का। विकल्प क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर बताना है। आंसर अगर आपसे बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। तो दो का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी, यानी कि सत धन जन आपका यहाँ पर सही आंसर है, सज्जन। इसका ये क्या है, संधि विच्छेद है। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए अगला क्वेश्चन है क्या है आपका अगला क्वेश्चन, जी वैष्णा का सही संधि विच्छेद यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तीन है और तीन का राइट आंसर क्या होगा बताइए। आपके यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, क्वेश्चन नंबर तीन है और तीन का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो है वह विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। विकल्प नंबर एक जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक जीव धन ऐषणा आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, तो देखिए जी आपके जो क्वेश्चन है ये पूरे क्वेश्चन आपके पूछे गए क्वेश्चन है। नयन का शुद्ध संधि विच्छेद यहाँ पर बताना है। नयन का, नयन का शुद्ध संधि विच्छेद क्वेश्चन नंबर चार है अपना यहाँ पर, और चार का सही आंसर है नयन का शुद्ध संधि विच्छेद यहाँ पर आपका जो है वह है ने धन अन आपका यहाँ पर सही आंसर है। ने धन अन आपका यहाँ पर राइट आंसर है नयन, इसका जो है संधि विच्छेद होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, तो देखिए ये रहा आपका अगला क्वेश्चन। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पांच यहाँ पर पूछा गया है ऋग्वेद का सही संधि विच्छेद यहाँ पर बताना है क्या होगा ऋग्वेद का सही संधि विच्छेद। क्वेश्चन नंबर पांच का सही आंसर बताइए यहाँ पर, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और ऋग्वेद का आपका सही आंसर है जो ऋग्वेद का सही संधि विच्छेद है ऋक धन वेद आपका यहाँ पर, यानी कि विकल्प नंबर जो सी है वह आपका राइट आंसर है। ऋक धन वेद आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, देखिए अगला क्वेश्चन है क्या है, षडानन। षडानन का शुद्ध संधि विच्छेद क्या होगा। षडानन का संधि विच्छेद बताना है, तो आपका यहाँ पर क्या है सही आंसर, तो षडानन का जो सही संधि विच्छेद है वह है कौन सा, सट धन आनन आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है, सी आपका राइट आंसर, सट धन आनन आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन सदियों में संधि है, सदियों में कौन सी संधि है ये बताना है। क्वेश्चन नंबर सात का सही आंसर, सदियों में वृद्धि संधि, व्यंजन संधि या आपका यण संधि या गुण संधि, तो आपका सही आंसर यहाँ पर है सदैव में जो संधि है वह है आपकी वृद्धि संधि, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है, वृद्धि संधि आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, क्या है अगला क्वेश्चन? क्वेश्चन नंबर आठ देखिए यहाँ पर उच्च उस उच्च छिष्ट का शुद्ध संधि विच्छेद यहाँ पर बताना है। तो क्या है इसका सही आंसर? क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर बताना है और आठ का सही आंसर आपका यहाँ पर है, क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर आपका बी राइट आंसर है, उत धन शिष्ट आपका यहाँ पर सही आंसर है, उच्च शिष्ट का सही संधि विच्छेद। अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर नौ यहाँ पर पूछा गया है, मनोयोग शब्द में कौन सी संधि है? मनोयोग जो शब्द है आपका, इसमें संधि बताना है, स्वर संधि है, विसर्ग संधि है, व्यंजन संधि है, उपरोक्त में से कोई नहीं। ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है और नौ का सही आंसर आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी राइट आंसर है, यानी कि विसर्ग संधि है। इसमें कौन सी संधि है? विसर्ग संधि आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, क्या है धनुष टंकार शब्द का संधि विच्छेद यहाँ पर बताना है, क्या होगा इसका सही संधि विच्छेद? क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर दस है और दस का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक, यानी कि धनुषाह टंकार आपका राइट आंसर है। ये आपका विकल्प नंबर एक आपका धनु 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 टंकार आपका सही आंसर होगा, धनु टंकार। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लेते हैं कि ये है आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर ग्यारह कि इनमें से सं, कौन सा संधि का गुण है? इनमें से कौन संधि का गुण है? संधि का गुण बताना यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका है यहाँ पर ग्यारह और ग्यारह का राइट आंसर है, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। यानी कि संधि निरर्थक अक्षरों को मिलाकर सार्थक शब्द बनाती है। ये जो है क्या है? संधि का गुण है। ये विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से किस शब्द में गुण संधि है? गुण संधि बताना है कौन से में है? हिमालय में, तल्लीन में, इत्यादि में, देवेंद्र में। ये आपके चार विकल्प हैं। गुण संधि किसमें है? क्वेश्चन नंबर बारह है और बारह का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या है right answer? D right answer है, यानी कि देवेंद्र आपका यहाँ पर सही आंसर है, इसमें गुण संधि है। अगला क्वेश्चन क्या है? देखिए शब्द अन्वय का संधि विच्छेद बताना है। तो अन्वय जो शब्द है आपका अन्वय, इसका सही संधि विच्छेद क्या होगा बताइए। क्वेश्चन नंबर तेरह है अपने यहाँ पर, तेरह का राइट आंसर क्या है, इसका संधि विच्छेद बताना है। तो अनुधन अय आपका यहाँ पर सही आंसर है, अनुधन अय बराबर अन्वय आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चौदहवां क्वेश्चन पूछा है, द्वावपी का संधि विच्छेद होगा। तो द्वावपी का संधि विच्छेद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चौदह का सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर चौदह का सही आंसर आपका यहाँ पर क्या है तो बताइए। क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर, तो द्वा अपी का जो सही संधि विच्छेद होगा वह होगा द्वा धन अपी आपका सही आंसर है, दो धन अपी आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अत्यधिक का।
शुद्ध संधि विच्छेद अत्यधिक का बताना है, अत्यधिक का संधि विच्छेद यहाँ पर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अत्यधिक का सही संधि विच्छेद होगा आपका अति धन अधिक, अति धन अधिक यानी कि विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है, बी राइट आंसर है। बहुत बढ़िया, बी जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर आपका सोलह है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन विसर्ग संधि है? विसर्ग संधि बताना है यहाँ पर निरंतर, जगदीश, दिग्गज, महिष, ये आपके चार विकल्प हैं। विसर्ग संधि क्वेश्चन नंबर सोलह का सही आंसर बताना है और सोलह का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर एक यानी कि निरंतर। निरंतर आपका विकल्प नंबर एक जो है वह आपका सही आंसर है, निरंतर आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो देखिए इति धन आदि बराबर इत्यादि में कौन सी संधि है? इत्यादि में संधि बताना है आपके लिए, इसका संधि विच्छेद क्या होगा? इति धन आदि इत्यादि और इसका जो इसमें संधि है यण संधि, गुण संधि, दीर्घ संधि, अयादि संधि, तो आपका सही आंसर है क्या है राइट आंसर? आपका राइट आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि यण संधि आपका यहाँ पर सही आंसर है, यण संधि इसमें है इत्यादि में। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? मनोहर शब्द में संधि है, तो जो मनोहर शब्द है इसमें कौन सी संधि है? क्वेश्चन नंबर 18 का सही आंसर बताना है और 18 का राइट आंसर है आपका मनोहर। मनोहर में जो संधि है वह है आपका कौन सी संधि है इसमें? विसर्ग संधि। विसर्ग संधि आपका सही आंसर होगा मनोहर। अगला क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से एक गलत कथन है, गलत कथन कौन सा है? तो बताइए क्वेश्चन नंबर 19 का सही आंसर, 19 का राइट आंसर बताना है। गलत कथन कौन सा है? गलत कथन है यहाँ पर संधि में दो पक्षों का मेल होता है, ये जो है कैसा है? गलत कथन है, ये आपको याद रखना है। विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर 20 की निम्नलिखित में से एक गलत कथन यहाँ पर भी आपके लिए बताना है। तो 20 का राइट आंसर क्या होगा? गलत कथन बताना है, तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है वह है डी। यहाँ पर जो गलत कथन है विसर्ग के साथ विसर्ग के मेल से उत्पन्न विकार को विसर्ग संधि कहते हैं, ये जो कैसा है? गलत कथन है, ये आपके लिए याद रखना है। अगला क्वेश्चन है क्या है? अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 21 यहाँ पर पूछा गया है, क्या है? पुरस्कार में ए, ए, कौन सी संधि है? तो बताइए। क्वेश्चन नंबर 21 का सही आंसर बताना है, इसमें संधि है, स्वर संधि, विसर्ग संधि, व्यंजन संधि, इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर है 21 का विकल्प नंबर सी यानी कि विसर्ग संधि। विसर्ग संधि आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, विसर्ग संधि राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? निम्नलिखित में से कौन सा व्यंजन संधि का उदाहरण है? सदैव, निर्गुण और मनोरथ या सदाचार। तो विसर्ग संधि यहाँ पर सॉरी व्यंजन संधि का उदाहरण बताना है। व्यंजन संधि का उदाहरण कौन सा है? राइट आंसर विकल्प नंबर आपका डी यानी कि सदाचार। सदाचार जो है यह व्यंजन संधि का उदाहरण है, याद रखिए। विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, बाघ जाल का संधि विच्छेद होगा। बाघ जाल का संधि विच्छेद क्या होगा यहाँ पर? क्वेश्चन नंबर 23 है अपना यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 23 का सही आंसर क्या है? बाघ जाल का।
संधि विच्छेद, तो आपका सही आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि बाक धन जाल आपका यहाँ पर सही आंसर है। बाक धन जाल आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस यहाँ पर पूछा गया है, तो क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर चौबीस पूछा गया है तत् तल्लीन, तल्लीन शब्द का संधि विच्छेद होगा। तल्लीन का जो संधि विच्छेद होगा तत् धन लीन आपका सही आंसर है। तत् धन लीन बराबर तल्लीन, ये जो है संधि विच्छेद है आपका चौबीस का राइट आंसर विकल्प नंबर डी। अगला क्वेश्चन है क्या है? तो अगला क्वेश्चन पच्चीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, समुद्रोर्मी, समुद्रोर्मी का सही संधि विच्छेद यहाँ पर बताना है, तो इसका जो सही संधि विच्छेद क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 25 का सही आंसर बताना है। 25 का राइट आंसर है समुद्र धन ऊर्मी, समुद्र धन ऊर्मी आपका यहाँ पर राइट आंसर है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। सदैव शब्द में कौन सी संधि है? सदियों में संधि बताना है, गुण संधि, वृद्धि संधि, व्यंजन संधि, गुण संधि, ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं, या ण संधि, ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है और 26 का सही आंसर है कि सदैव में संधि है, तो बिल्कुल सही विकल्प नंबर सी यानी कि वृद्धि संधि, वृद्धि संधि आपका विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है तत् धन संकर की संधि होगी, तत् धन संकर की संधि कौन सी होगी यहाँ पर? तत्धन संकर बराबर क्या होगा ये बताना है आपके लिए यहाँ पर। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है क्या है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या है तच संग तच शंकर आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा। तो तत्धन संकर बराबर क्या होगा तच शंकर आपका विकल्प नंबर जो बी है वह आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है पवन का संधि विच्छेद क्या है? पवन का संधि विच्छेद यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर 28 का सही आंसर, तो 28 का जो सही आंसर है वह क्या है? वह है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी यानी कि पौधन अयन, पौधन अन आपका सही आंसर है, पौधन अन। अगला क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित शब्दों को उनकी संधि के नाम के साथ सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पर सुमेलित करना है, क्वेश्चन नंबर उनतीस में आपके लिए सुमेलित करना है। तो तो यहाँ पर देखिए निरोग, निरोग का क्या होगा? तो निरोग यहाँ पर उनकी संधि के साथ सम्मिलित करना है, तो निरोग का क्या होगा? विसर्ग संधि। निरोग में कौन सी संधि है? विसर्ग संधि। दीर्घाकार, दीर्घाकार में कौन सी संधि है? दीर्घ संधि। सदाचार, सदाचार में कौन सी संधि है? क्वेश्चन सदाचार में बताना है, तो सदाचार में है यण संधि। कौन सी है सदाचार में? यण संधि है। और यहाँ पर प्रत्येक में कौन सी संधि है? तो प्रत्येक में व्यंजन संधि है। इस प्रकार ये जो है आपकी सम्मिलित हो गई। यहाँ पर कूट में आपका राइट आंसर था, विकल्प नंबर बी राइट आंसर आपका यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है पर्यावरण शब्द का संधि विच्छेद यहाँ पर कौन सा होगा? पर्यावरण का बताना है क्वेश्चन नंबर तीस का सही आंसर। पर्यावरण शब्द का शुद्ध संधि विच्छेद यहाँ पर क्या है? तो आपका सही आंसर है परिधन आवरण। बिल्कुल सही, सभी के लिए पता होगा परिधन आवरण बराबर पर्यावरण, ये जो है इसका संधि विच्छेद है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? देखिए दुष्प्रकृति का संधि विच्छेद होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का सही आंसर बताना है। इकतीस का सही आंसर क्या है यहाँ पर?
तो इकतीस का सही आंसर आपका यहाँ पर जो है वह है आपका विकल्प नंबर बी, यानी कि दुह, दुह धन प्रकृति आपका सही आंसर है। तो यानी कि दुष्प्रकृति का ये जो क्या है संधि विच्छेद है। अगला क्वेश्चन है अन्यान्य का संधि विच्छेद क्या होगा। क्वेश्चन नंबर है आपका बत्तीस, बत्तीस का सही आंसर बताना है। बत्तीस का राइट आंसर क्या, अन्यान्य, तो इसका जो सही संधि विच्छेद है वह है आपका बी, यानी अन्य धन अन्य आपका सही आंसर है। ये आपका राइट आंसर है, अन्य धन अन्य। अगला क्वेश्चन क्या है, तो देखिए यहाँ पर आपका जो क्वेश्चन नंबर तैंतीस है वह आपका यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है, स्वास्थ्य अस्तु, स्वास्थ्य अस्तु का जो है यहाँ पर संधि विच्छेद होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वह है विकल्प नंबर एक, स्वस्ति धन अस्तु आपका सही आंसर है। ये आपका विकल्प नंबर आपका राइट आंसर है। व्यंजन संधि का उदाहरण नहीं है, देखिए नहीं पूछा है तो उदाहरण कौन सा नहीं है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है व्यंजन संधि का उदाहरण नहीं है, तो आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर सी, गंगा और उदकम और गंगोदकम, ये जो है उदाहरण नहीं है किसका, व्यंजन संधि का, ये आपका जो है गलत है। तो इस प्रकार आपका जो राइट आंसर है विकल्प नंबर सी। अगला क्वेश्चन है क्या है, तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है दैत्य धन अरि दैत्यारी एक उदाहरण है, व्यंजन संधि का, विसर्ग संधि का, स्वर संधि का, इनमें से कोई नहीं। तो दैत्य धन अरि बराबर होता है दैत्यारी, और इसका ये जो उदाहरण है स्वर संधि का उदाहरण है। विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, क्या है अगला क्वेश्चन, कहा धन अपी की संधि होगी, तो क्या होगा यहाँ पर बताइए। क्वेश्चन नंबर छत्तीस का सही आंसर, छत्तीस का राइट आंसर बताना है, तो छत्तीस का सही आंसर है विकल्प नंबर एक, यानी को को अपी, को अपी आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। कहा धन अपी को अपी बराबर ए होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सैंतीस जो पूछा गया है, देखिए क्या पूछा गया है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सैंतीस, देखिए यहाँ पर ये रहे आपका क्वेश्चन नंबर सैंतीस, यदि आ या आ के बाद ई या ई आए तो दोनों मिलकर ए हो जाती हैं, ये स्वर संधि कहलाती है। तो दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि या अयादि संधि, तो ये आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर सी, यानी कि गुण संधि। गुण संधि आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है सुधन आगतम स्वागतम, सुधन आगतम बराबर स्वागतम, इस संधि में निम्नलिखित में से कौन सा सूत्र लागू है, तो कौन सा सूत्र बताना है यहाँ पर, कौन सा सूत्र लागू है, तो बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का राइट आंसर बताना है, थर्टी एट का राइट आंसर विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर है, इको यणची, इको यणची आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर आपका उनतालीस, यदि ए ओ ए, ए औ के आगे कोई भी स्वर हो तो इसके स्थान पर ऐ औ आय आओ हो जाता है, तो यह कौन सी संधि स्वर संधि कहलाती है, यह कौन सी स्वर संधि कहलाती है, ये आपके लिए बताना है। दीर्घ स्वर संधि, अयादि स्वर संधि, अण संधि या दीर्घ संधि। तो आपका सही आंसर है यहाँ पर क्या है राइट आंसर विकल्प नंबर सी यानी कि अयादि स्वर संधि। अयादि स्वर संधि ये कहलाती है, अयादि स्वर संधि विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। उड्डयन, उड्डयनम, उड्डयनम का संधि विच्छेद बताना है। उड्डयनम का संधि विच्छेद क्या होगा? क्वेश्चन नंबर चालीस है, उड्डयनम का संधि विच्छेद बताना है। तो आपका सही आंसर यहाँ पर है विकल्प नंबर बी क्या है, उत धन डैनम, उत धन डैनम आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी जो है यहाँ पर सही आंसर है। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। संधि के अभी और बहुत सारे क्वेश्चन हैं तो वह भी यहाँ पर कवर किएंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।